श्री गणेशाय नमः। हनुमान जी सुनिए, हम यहाँ से पढ़ेंगे, यहाँ तक हम पढ़े थे यहाँ से। मातु मोही दीजे कछ कछु चिन्हा, जैसे रघुनायक मोही दिन्हा। चूड़ामणि उतारी सब दयऊ, चूड़ामणि उतारी तब दयऊ, हरस समेत पवन सुत लयऊ। हनुमान जी ने कहा, हे माता, मुझे कोई चिन्ह पहचान दीजिए जैसे श्री रघुनाथ जी ने मुझे दिया था। तब सीता जी ने चूड़ामणि उतार कर दी। हनुमान जी ने उसको हर्षपूर्वक ले लिया। कहे तात अस मोर प्रणामा, सब प्रकार प्रभु पूरन कामा। दीन दयाल बिरुद सम भारी, हरहु नाथ मम संकट भारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। जानकी जी ने कहा, हे तात, मेरा प्रणाम निवेदन करना और इस प्रकार कहना, हे प्रभु, यद्यपि आप सब प्रकार से पूर्ण काम है, आपको किसी प्रकार की कामना नहीं है, तथापि दीन दुखियों पर दया करना आपका वीर आपका विरद है और मैं दीन हूँ, अतः उस विरद को याद करके हे नाथ, मेरे भारी संकट को दूर कीजिए। ये जो है दोहा, ये बहुत महत्वपूर्ण है। हमेशा जब भी कोई संकट आता है, किसी प्रकार का कोई संकट हो, तो इसे श्री राम जी को सुनाकर, हनुमान जी को सुनाकर ये विनती करना चाहिए। दीन दयाल बिरदु सम भारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। दीन दयाल बिरदु सम भारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। है ना, ये पढ़ने से भगवान हनुमान जी सब संकट दूर कर देते हैं, श्री राम जी सब संकट दूर करते हैं और हमारे संकटों को भी जरूर दूर करेंगे। जी ने कहा, हे तात, मेरा प्रणाम निवेदन करना और इस प्रकार कहना, हे प्रभु, यद्यपि आप सब प्रकार से पूर्ण काम है, आपको किसी प्रकार की कामना नहीं है, तथापि दीन दुखियों पर दया करना आपका विरद है और मैं दीन हूँ, अतः उस विरद को याद करके हे नाथ, मेरे भारी संकट को दूर कीजिए। तात शक्र सुत कथा सुनायहु, बान प्रताप प्रभु ही समुझा समुझाएहु। मास दिवस महु नाथु ना नाथु न आवा, तौ पुनि मोहि जियत नहीं पावा। हे तात, इंद्रपुत्र जयंत की कथा घटना सुनाना और प्रभु को उनके बाण का प्रताप समझाना, स्मरण कराना, यदि महीने भर में नाथ न आए तो फिर मुझे जीती न पाएंगे। कहु कपि के ही विधि राखो प्राणा, तुम्हु तात कहत अब जाना। तो ही देखी शीतली भई छाती, पुनि मो कहु सोई दिनु सो राती। हे हनुमान, कहो कि मैं किस प्रकार प्राण रखूं। हे तात, तुम भी अब जाने को कह रहे हो, तुमको देखकर छाती ठंडी हुई थी, फिर मुझे वही दिन और वही रात। जनक सुत ही समुझाई करी, बहुविधि धीरजु दिन्हा।
चरण कमल सिरु नाई कपि, गवनु राम पहि किन्ह। सियापति रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय। हनुमान जी ने जानकी जी को समझाकर बहुत प्रकार से धीरज दिया और उनके चरण कमलों में सिर निवाकर, सिर नवाकर श्री राम जी के पास गमन किया। सियापति रामचंद्र की उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय। चलत महाधुनि गरजसि भारी, गर्भ स्रवहि सुनि निशिचर नारी। नागि सिंधु एहि पारहि आवा, सबद किलकिला किलिकिला कपिन्ह सुनावा। चलते समय उन्होंने महाध्वनि से भारी गर्जन किया, जिसे सुनकर राक्षसों की स्त्रियों के गर्भ गिरने लगे। समुद्र लांघ कर वे इस पार आए और उन्होंने वानरों को किलकिला किलकिला शब्द हर्ष ध्वनि सुनाया। हर से सब बिलोकी हनुमाना, नूतन जन्म कपिन्ह तब जाना। मुख प्रसन्न तन तेज बिराजा, किन्हे श्री रामचंद्र कर काजा। हनुमान जी को देखकर सब हर्षित हो गए और तब तब वानरों ने अपना नया जन्म समझा। हनुमान जी का मुख प्रसन्न है और शरीर में तेज विराजमान है, जिससे उन्होंने समझ लिया कि ये श्री रामचंद्र जी का कार्य कर आए हैं। मिले सकल अति भय सुखारी, तलफत मीन पाव जिमि बारी। चले हरसी रघुनायक पासा, पूछत कहत नवल इतिहासा। सब हनुमान जी से मिले और बहुत ही सुखी हुए, जैसे तड़पती हुई मछली को जल मिल गया हो। सब हर्षित होकर नए नए इतिहास वृतांत पूछते कहते हुए श्री रघुनाथ जी के पास चले। तब मधुबन भीतर सब आए, अंगद सम, सम, सम्मत मधुफल खाए। रखवारे जब बरजन लागे, मुष्टि प्रहार हनत सब भागे। तब सब लोग मधुबन के भीतर आए और अंगद के सम्मति से सबने मधुर फल या या मधु और फल खाए। जब रखवाले बरसने लगे तब घुसों की मार मारते ही सब रखवाले भाग छूटे। जाई पुकारे ते सब बन उजार जुबराज, सुनि सुग्रीव हरस कपि करि आए प्रभु काज। सियापति रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय। यह उन सबने जाकर पुकारा कि युवराज अंगद वन उजाड़ रहे हैं। यह सुनकर सुग्रीव हर्षित हुए कि वानर प्रभु का कार्य कर आए हैं। सियापति रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय, पवन सुत हनुमान की जय। सुंदरकांड अवश्य पढ़ना चाहिए। सुंदरकांड पढ़कर हनुमान जी को जरूर सुनाना चाहिए। हनुमान जी बहुत प्रसन्न होते हैं और हनुमान जी हमारे सारे संकटों को पल में दूर कर देते हैं और जीवन अच्छा सुखी कर देते हैं। जय सिया राम, जय हनुमान।